अस्सलाम वालेकुम and welcome to our Upwork course. I know कि आप में से काफ़ी लोग जो हैं वो वेट कर रहे थे, तो आई थॉट कि मैं इसको स्टार्ट कर देता हूँ। अब हमारे पास टोटल 850 एप्लीकेशंस आई हैं। मैंने टारगेट तो इसका 1000 का रखा था, मगर 850 applications are enough I think, और काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया था, तो मैंने सोचा कि अब इसको स्टार्ट कर देते हैं ताकि आप लोग Upwork से फ़ायदा उठा सकें। So I warmly welcome all of you who have who have applied to my course. और मैं इस वीडियो के अंदर मैं आपको आ, दो चीज़ें बताऊंगा कि हम इस कोर्स को किस तरह से लेके चलेंगे और दूसरे नंबर पे आप लोगों के लिए क्या-क्या चीज़ें जो हैं वो ज़रूरी हैं स्टार्ट में इनको करने के लिए। मैं आपका कोशिश करूंगा कि आपका टाइम बिल्कुल वेस्ट ना करूं और videos को शॉर्ट रखूं, और दूसरे नंबर पे आपके पास जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा आपको कन्वे कर सकूं। ठीक है, तो let's get started. सबसे पहले आ, मैं कोशिश करूंगा कि videos जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से जल्दी अपलोड करूं और आपके पास लेके आऊं, और इस पर टाइम लगता है videos बनाने में और उसको सारा करने में, तो इस वजह से आ, आप जो है वो I think इस चीज़ को अंडरस्टैंड करते हैं, मगर मैं क्वालिटी को मेंटेन रखते हुए जल्दी से जल्दी videos आपके पास लेके आऊँगा। Number two, videos will be uploaded on the YouTube channel. तो videos जितनी भी हैं वो YouTube चैनल के ऊपर अपलोड होंगी, learn with Shajeel, जो कि ऑलरेडी आप लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है। अगर नहीं सब्सक्राइब किया हो तो डेफिनेटली आप लोग सब्सक्राइब कर लें और उसके बेल आइकन पे भी क्लिक कर दें ताकि आपको जो हर नया lecture है उसकी नोटिफिकेशन ऑटोमेटिकली मिलते रहें। आप लोगों ने Facebook Group ज्वाइन किया होगा ऑलरेडी, अगर किसी ने नहीं किया तो फेसबुक के ऊपर आप, आप हमने ग्रुप बनाया हुआ है learn with Shajeel Facebook group, तो वहाँ पे जाके आप लोग रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हैं। इस ग्रुप का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगा इस वीडियो की, ताकि आप लोग आसानी से उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर लें। ऑलरेडी उसमें 744 मेंबर्स हैं, मगर I know कि 100 मेंबर्स जो हैं वो उसमें लेस हैं। तो Facebook Group बेसिकली क्यों यूज़ करेंगे? बेसिकली हम अगर आप दोस्तों के साथ या ग्रुप फेलोज़ के साथ या क्लास फेलोज़ के साथ अगर आप इंटरेक्शन करना चाहते हैं तो I think the Facebook group will be the best thing. Group का स्लाइड में भी नज़र आ रहा है, मगर मैं डिस्क्रिप्शन में भी पेश कर दूंगा। लास्ट इसके नोटिफिकेशंस के लिए आप बेल आइकन दबाएंगे और तो आ, आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे, ईमेल आ जाएगी जिससे आपको पता चल जाएगा जब भी नया lecture अपलोड होगा, जब भी नई वीडियो अपलोड होगी। तो मेक श्योर ये इसको ज़रूर कर लें।
So join the Google Classroom. यहाँ पे मैंने एक Google Classroom भी क्रिएट किया है आप लोगों के लिए। उसमें आपके पास मैक्सिमम थाउजेंड स्टूडेंट्स की लिमिट है। तो जल्दी से जल्दी Google Classroom को ज्वाइन कर लें। क्लास कोड जो है वो आपके सामने नज़र आ रहा है। ज्वाइन कैसे करना है मैं अभी आपको उसका तरीका भी बता देता हूँ। और सबसे पहले मैं आपको इसका पर्पज़ बता दूँ कि Google Classroom क्यों क्रिएट किया मैंने, इसके बारे में क्यों सोचा है। द रीज़न इज़ कि आपसे मैंने काफ़ी ज़्यादा असाइनमेंट्स करवानी है, इसके अंदर आपसे कुछ रिव्यू करवाना हो, आपका कोई प्रोफाइल का रिव्यू करना हो, प्रपोजल रिव्यू करनी हो, फिर उसके बाद कुछ सर्टिफिकेशंस फ्री वाली हमें Upwork के ऊपर अटैच करने का मौका मिलता है, उसकी असाइनमेंट्स मैं आपको दूंगा। आ, कुछ मतलब जॉब्स के लिंक दे सकता हूँ और आपको कह सकता हूँ कि आप इनके ऊपर प्रपोजल लिख के दिखाएं और मैं आपको रिव्यू दूंगा। मे बी और भी बहुत ज़्यादा आइडियाज़ हैं जो कि मैं आपको एज ए असाइनमेंट की फॉर्म में देना चाहता हूँ। तो इस वजह से Google Classroom जो है वो बहुत अच्छा एक मीडियम रहेगा कि हम उसके ऊपर जो है वो अगर आप ज्वाइन कर लें तो मैं आपको असाइनमेंट्स असाइन कर सकूँगा। ऑलरेडी मैंने कुछ ईमेल्स पे इनवाइट सेंड कर दी थी, तो आप लोगों ने क्या करना है, इसको Google Classroom के ऊपर जाके ज्वाइन करना है। तरीका मैं आपको अभी बता देता हूँ। सो गाइज़, आपने classroom.google.com इस लिंक के ऊपर आना है और इस लिंक पे आने के बाद यहाँ पे प्लस का बटन आपको नज़र आ रहा होगा। इस प्लस के बटन पे आपने क्लिक करना है और ज्वाइन क्लास के बटन पे क्लिक करना है, ये लेबल पे। इस पे आप जब क्लिक करेंगे तो जो क्लास कोड मैंने आपको दिया है वो आपने यहाँ पे इंटर करना है। इंटर करने के बाद आपने ज्वाइन कर देना है। जैसे आप ज्वाइन करेंगे तो आप इस Google Classroom का पार्ट बन जाएंगे, ठीक है। तो इससे जैसे मैंने आपको पहले बताया कि असाइनमेंट्स वगैरह शेयर हो जाएंगी। अगेन मैं आपको बताता चलूँ कि इस पर थाउजेंड की लिमिट है, तो थाउजेंड लिमिट की वजह से यहाँ पे ऐसा ना हो कि आप रह जाएं। जो पहले मेंबर बन जाएगा डेफिनेटली वही जो है वो आपके पास उस Google Classroom का पार्ट बन जाएगा। तो जल्दी से जल्दी इस Google Classroom को ज्वाइन कर लें। जब आप Google Classroom ज्वाइन कर लें तो आ, उसमें मुझे पता चल जाएगा, नोटिफिकेशन भी मुझे मिल जाएगा और आप आ, पार्ट भी बन जाएंगे। आ, याद रखिएगा इसमें जीमेल जो है ना वो वर्क करेगी। इसमें बेसिकली जी, दूसरा कोई ईमेल वर्क नहीं करता, इसमें सिर्फ जीमेल वाला जो अकाउंट है वो वर्क करता है। So ask question in the comment section on YouTube. अगर आपके पास कोई क्वेश्चन आ जाता है, अगर आपने कोई बेसिकली पूछना है कुछ, तो आपके पास जो पूछने का मेथड होगा, वो जो क्वेश्चन आंसरिंग का मेथड होगा, वो आपके पास बेसिकली YouTube पे ऊपर कमेंट्स वाला सेक्शन होगा। आपने वीडियो, जिस वीडियो के रिलेटेड आपका क्वेश्चन हो, आपने उस वीडियो में आ जाना है और वहाँ पे कमेंट सेक्शन में आके आपने क्वेश्चन कर लेना है और वहीं पे मैं आपको आंसर भी कर दूंगा। और दूसरे नंबर पे आप रिस्पेक्ट करें एक दूसरे की। आप बेसिकली इंटरेक्शन कर रहे होंगे Facebook Group के थ्रू और Google Classroom में। Google Classroom में तो खैर मैं कमेंट्स और डिसेबल कर दूंगा because I just want to you know give you assignments और इम्पोर्टेंट अपडेट्स वगैरह देने के लिए आपको Google Classroom में ऐड करवा रहा हूँ। दूसरे नंबर पे आपने कोशिश करनी है कि हर वीडियो की का फीडबैक मुझे प्रोवाइड करें आप चैनल के ऊपर कमेंट सेक्शन के अंदर, ताकि मैं हर आने वाली वीडियो को पहली वीडियो से बेहतर बना सकूं। आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा और आपके इस कोर्स को बेहतर बनाने में मदद करेगा। नेक्स्ट इज़ कि I also need some motivation, तो आप लोग लोगों से रिक्वेस्ट है कि videos को लाइक करें, आ, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। अगेन मैंने रिस्ट्रिक्ट नहीं किया, लेक्चर्स को, पब्लिक हैं लेक्चर्स, मगर डेफिनेटली सिर्फ थाउजेंड स्टूडेंट्स ही असाइनमेंट्स वगैरह कंप्लीट करके मैं उनकी चेक करने की कोशिश करूँगा और उनको फीडबैक, ज़्यादा इंटरेक्शन मेरा उनके साथ होगा। तो ऐसा है कि आप अगर चाहते हैं कि मैं रेगुलर बेसिस पे आपके लिए videos बनाता रहूं, जल्दी से जल्दी और अच्छी से अच्छी ज़्यादा मेहनत करूं, तो डेफ़िनेटली आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं by liking the video, by subscribing, by recommending it to friends. और जितना ज़्यादा आप रिकमेंड करेंगे, जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे, उतना ज़्यादा मेरे लिए भी मोटिवेशन होगी कि मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा videos लेके आता रहूँ। सो, जब आप सोशल मीडिया पे शेयर करें तो don't forget to tag me, ताकि मुझे भी पता चले कि आप लोगों ने शेयर किया है। So that's it for welcoming, and now let's get started with the actual part, that is what is Upwork, जो कि आपके पास पहला लेक्चर है। इस कोर्स की आउटलाइन आप लोगों को ऑलरेडी मिल चुकी है, वीडियो की फॉर्म में मैंने बना के शेयर कर दी थी। आई बटन में भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ उस वीडियो का लिंक, और डिस्क्रिप्शन में भी मैं कोर्स आउटलाइन की जो वीडियो है और जो मैंने डॉक्यूमेंट शेयर किया है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। So now let's look at what is Upwork and how does it work. So Upwork है क्या और फ्रीलांसर्स के लिए या जो लोग टैलेंट रखते हैं, स्किल्स रखते हैं, उनके लिए ये क्यों इम्पोर्टेंट है। One of the largest marketplace in the world, one of the largest freelance marketplace in the world. ये बहुत एक ज़बरदस्त इसका फीचर है कि इसमें बेसिकली नंबर ऑफ़ फ्रीलांसर्स भी बहुत हैं और नंबर ऑफ़ क्लाइंट्स भी बहुत बहुत हैं। एक लास्ट जो मैंने फिगर इनकी तरफ से सुना था वो उसके मुताबिक 15 मिलियन लोग जो हैं वो इसको मंथली बेसिस पे यूज़ करते हैं। तो आप नंबर देख लें, काफ़ी बड़ा है। क्लाइंट्स बहुत अच्छे हैं यहाँ पे, लॉन्ग टर्म क्लाइंट्स होते हैं। आपको अगर एक जॉब मिल जाए तो उस जॉब से आप लाखों रुपए कमा सकते हैं और सेवरल हंड्रेड थाउजेंड डॉलर तक जॉब जा सकती हैं। मैंने बहुत ज़्यादा फ्रीलांसर्स देखे हैं जिन्हों जिन्होंने एक एक जॉब से हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स और ओवरऑल प्रोफाइल्स पे मिलियन डॉलर्स भी कमाए हुए हैं। और मैं आपको इन प्रोफाइल्स से ओवरव्यू भी करवाऊँगा, मैं आपको वो प्रोफाइल्स भी दिखाऊँगा, डिफरेंट जो हैं वो एजेंसी की प्रोफाइल्स भी दिखाऊँगा। तो आपने मेरी प्रोफाइल पे भी देखा होगा, मैंने एक जॉब से जो है वो थर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स तक अर्न कर ली हैं। तो it's a huge number for someone who is you know जिसके पास uh, अगर घर बैठे उसको मौका मिल जाए तो ये एक काफ़ी बड़ा नंबर है, काफ़ी ज़्यादा अर्निंग है। और घर बैठे बैठे अपने अपने, अपने स्किल्स को सेल करके आप अगर एक अच्छी इनकम कमा लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे काम ऐसे करता है कि क्लाइंट जो है वो अपनी जॉब पोस्ट करते हैं और उन जॉब्स के ऊपर जो फ्रीलांसर्स होते हैं या एजेंसी ऑनर्स होते हैं वो उन जॉब्स के ऊपर अप्लाई करते हैं और अप्लाई करने के बाद क्लाइंट को जो प्रपोज़ल अच्छी लगती है उसको वो एक्सेप्ट करके उससे discussion करता है। discussion करने के बाद उससे वो जॉब जो है वो स्टार्ट कर देता है, ठीक है। तो इसको मैं डिटेल में आपके पास प्रैक्टिकली भी सारी चीज़ों को दिखाऊंगा, मगर मैं फ़िलहाल आपको जस्ट ओवरव्यू करवा रहा हूँ। उसके बाद मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि अगर आप इवन अगर एक एक्सपीरियंस फ्रीलांसर हैं, अगर आपको ऑलरेडी काम आता है Upwork के ऊपर या आप, आप Fiverr पे काम कर रहे हैं, तो I will highly recommend कि आप इस कोर्स को ज़रूर फॉलो करें फ्रॉम स्टार्ट टू फिनिश। हर एक वीडियो जो कि ऑलरेडी आपको पता है कि for example how Upwork works, तो आपको ऑलरेडी पता होगा, या कोई ऐसी वीडियो आ जाती है जिसके बारे में आपको ऑलरेडी पता हो, तो आप मैं आ, ये कहूँगा कि आप उस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखो। उससे ये होगा कि आपको कुछ ना कुछ नया ज़रूर मिलेगा। I I guarantee you, I I have work on Upwork as a freelancer. मैं Upwork के ऊपर एज ए क्लाइंट भी काम करता हूँ और दूसरे नंबर पे मैं आप आपको बताता चलूँ Upwork के ऊपर मैंने एजेंसी बनाई हुई है। तो तीनों चीज़ों से एक्सपीरियंस आपको जो मिलेगा इंशाल्लाह वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। Third point is freelancers and agencies apply on jobs. तो यहाँ पे एजेंसीज वाला कॉन्सेप्ट भी है। अगर आप एक ग्रुप में काम करना चाहते हैं, अगर आपकी कंपनी है छोटी सी, मे बी वो दो से तीन या चार मेंबर्स की भी कंपनी अगर हो, तो आप बेसिकली कंपनी बना सकते हैं Upwork के ऊपर और उस कंपनी के थ्रू भी सेलिंग कर सकते हैं। मैं आपको कुछ एजेंसीज़ की प्रोफाइल दिखाऊंगा जिनके जिनके ऊपर उन्होंने थर्टी फाइव मिलियन डॉलर्स तक अर्न किए हुए हैं। So it's a huge opportunity. बहुत ज़्यादा सॉफ्टवेयर हाउसेज जो हैं वो Upwork के ऊपर डिपेंड करते हैं और Upwork के थ्रू जो है वो क्लाइंट्स को पकड़ते हैं और उनसे काम करते हैं। Clients can also invite freelancers and agencies, जहाँ जहाँ पर आप जॉब्स के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, ना सिर्फ बल्कि बल्कि आपके पास ये भी फैसिलिटी मौजूद है कि क्लाइंट्स आपको अपनी जॉब के ऊपर इनवाइट भी कर सकते हैं। इनवाइट करने से आपको नोटिफिकेशन आता है और आप उनसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं। So it's just like how Fiverr works. तो Fiverr के ऊपर बेसिकली क्लाइंट्स आपको खुद कांटेक्ट करते हैं और कांटेक्ट करके आपके साथ जॉब इनिशिएट करते हैं। मगर Upwork के ऊपर भी ये फैसिलिटी मौजूद है और हम देखेंगे कि कितनी बेनिफिट है और कितनी जॉब्स जो हैं वो आप विन कर सकते हैं इस तरीके से। Often long term work is found on Upwork. Basically आपके पास लॉन्ग टर्म वर्क के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है ये प्लेटफॉर्म। आपके पास बेसिकली लॉन्ग टर्म वर्क जो है वो Upwork के ऊपर बहुत ज़्यादा आता है। अगर आपकी एक जॉब अच्छे क्लाइंट के साथ हो जाती है तो आपको फिर दूसरा क्लाइंट ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आ, ये जॉब जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि सेवरल हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स तक भी चल सकती है। You will find people earning thousands of dollars from single job, जो ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। You can create agencies on Upwork, hourly projects. तो एक यूनिक चीज़ Upwork की ये है कि आपके पास फ़िक्स प्राइस जॉब्स होती हैं और आवरली जॉब्स होती हैं। सो आवरली जॉब्स में आ, आपको क्लाइंट जो है वो आवरली बेसिस पे हायर कर लेता है। फॉर एग्जांपल अगर आप एक घंटा काम करेंगे तो आपको थर्टी डॉलर्स टू फोर्टी डॉलर्स तक पेमेंट मिल सकती है। मैंने फ्रीलांसर्स देखे हैं जो कि हंड्रेड्स ऑफ डॉलर्स तक भी चार्ज करते हैं, ठीक है, हंड्रेड डॉलर्स पर आवर। तो इट्स वाकई में ये पॉसिबल है अगर आप स्किलफुल हैं, अगर आपको काम बहुत अच्छा आता है तो आप Upwork को यूज़ करते हुए हंड्रेड्स ऑफ डॉलर्स पर आवर भी कमा सकते हैं। आप Upwork पेमेंट गारंटी, Upwork आपको ये भी गारंटी देता है कि अगर घंटा काम करते हैं किसी क्लाइंट के साथ, तो अगर किसी वजह से आपको उस चीज़ की पेमेंट नहीं, आ, उसके ऊपर आपको Upwork अपनी पॉकेट से पैसे देने को तैयार है, ठीक है। तो ये गारंटी आपको दे रहा है। हाँ, कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस ज़रूर हैं जो कि हम लेटर ऑन एक्सप्लोर करेंगे जब मैं प्रैक्टिकली आपको चीज़ों को बताऊंगा। मगर Upwork आपको ये कह रहा है कि I I will guarantee that if you work one hour on a project then that hour will be paid. So makes it easier to connect with clients. बहुत ही आसान बना देता है क्लाइंट्स को फाइंड आउट करना, क्लाइंट के साथ कनेक्ट करना। मैं आपको बहुत ज़्यादा ट्रिक्स बताने वाला हूँ इस इन इन videos के अंदर कि आप किस तरह से बेसिकली अच्छे क्लाइंट्स और बड़े बड़े क्लाइंट्स के साथ जो है वो ईजीली कनेक्ट हो सकते हैं। ईजी टू अंडरस्टैंड इंटरफेस, इसका इंटरफेस अंडरस्टैंड करना बहुत आसान है, बड़ा सिंपल सा है। मैं आपको ओवरव्यू करवाऊंगा। State of the art technology to track time and manage work. Time tracking के लिए इन्होंने स्पेशल एक सॉफ्टवेयर बनाया हुआ है जो कि आप अपने कंप्यूटर में डाउनलोड करते हैं, उसे डाउनलोड करने के बाद आप उसमें ट्रैकिंग करते हैं। So I will show you how to do it. और दूसरे नंबर इस पर आप वीडियो कॉल्स कर सकते हैं अपने क्लाइंट के साथ, आप ऑडियो कॉल कर सकते हैं, आप फाइल शेयरिंग कर सकते हैं, स्क्रीन शेयरिंग कर सकते हैं।
टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी है इसकी, मतलब मैसेजिंग का एक्सपीरियंस और मोबाइल ऐप्स इसकी अवेलेबल हैं, Android, iOS, desktop apps available हैं, विंडोज़ के ऊपर, मैक के ऊपर, आई थिंक लिनक्स के ऊपर भी। तो वहाँ पे आप डाउनलोड करके मैसेजिंग कर सकते हैं, डिफरेंट क्लाइंट के साथ आप कॉल्स कर सकते हैं और बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है। मतलब इसका जो जो चीज़ें यूज़ हो रही हैं वो बहुत अच्छी हैं। Payment direct payments directly into your local bank account. अगर आप पेमेंट्स अपने अकाउंट में डायरेक्टली मंगवाना चाहते हैं तो ये भी ऑप्शन Upwork के ऊपर मौजूद है, but I don't recommend that method. I will show you कि रिकमेंडेड मेथड क्या है और मैं कौन सा मेथड यूज़ करता हूँ और उस मेथड के बेनिफिट्स क्या बेनिफिट्स क्या हैं, uh, और ये सारी चीज़ें हम फ्यूचर में देखेंगे। Provides facility to create teams, so teams बना सकते हैं, एजेंसीज बना सकते हैं। Can really change your life if you you if use properly. आपकी लाइफ चेंज हो सकती है इसमें हंड्रेड परसेंट मैं आपको श्योरिटी देता हूँ, अगर आप इसको प्रॉपरली यूज़ कर सकते हो, अगर आप इसको किसी की गाइडेंस के साथ यूज़ करते हो, किसी एक्सपीरियंस पर्सन की, इस कोर्स को फॉलो करके भी, और अगर आप मतलब इसको स्किल वाइज अगर आप अच्छे हैं और आप जानते हैं काम कैसे करना है, तो Upwork is for you और Upwork के थ्रू आप लाखों डॉलर्स कमा सकते हैं। Make sure to follow this course till the end to get most out of Upwork. ठीक है, तो आ, इस कोर्स को एंड तक फॉलो करें, videos को देखें, इंशाल्लाह आप हर वीडियो के अंदर नई नई चीज़ें सीखेंगे। इस कोर्स को मैं सिक्सटी videos में कन्वर्ट किया, सिक्सटी टू सेवेंटी videos हो सकती हैं और ज़रूरी नहीं है कि एक वीडियो जो है वो घंटों की हो, मैं कम से कम टाइम रखूँगा। पहली वीडियो है, शायद ये लंबी हो गई हो बिकॉज़ इसमें मैंने वेलकम वाला पार्ट भी ऐड कर दिया है, तो हो सकता है कि ये वीडियो थोड़ी सी लेंथी आपको लगे, मगर मैं कंसाइज रखूँगा, आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। और जहाँ पे मुझे लगेगा कि मैं इस पार्ट को या इस सेक्शन को कट कर दूँ तो टाइम आपका बच सकता है, तो मैं वो कट कर दूँगा। इससे ये होगा कि आप बेसिकली जल्दी से जल्दी चीज़ों को एब्जॉर्ब कर सकेंगे विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, और आप ज़्यादा चीज़ों को एंजॉय कर सकेंगे। So, and the last, I will request you to share this lecture with your friends and invite them to uh, follow the course. Uh, thank you so much for watching. अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। किसी किस्म का भी प्रॉब्लम आ रहा है, मैं हर कमेंट आपका रीड करूँगा और आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूँगा। So go to the comment section on YouTube and post your questions if any, uh, and make sure to like this video. Thank you so much for watching. See you in the next lecture of Upwork. Allah Hafiz.